प्यार के सात वचन Dharam Patni का जो प्लॉट है, जो स्टोरी है, वो इतनी ज़्यादा मतलब खतरनाक तरीके से चेंजेस ले रही है, इतनी मतलब एक्सपेक्टेड चीज़ें हो, हो ही नहीं रही इसमें, सब अनएक्सपेक्टेड है। हाँ, कुछ कुछ चीज़ें लगती हैं कि भाई जो मेन प्लॉट होता है, जो हमें देखने को मिलता है, वो चीज़ तो थोड़ी बहुत एक्सपेक्टेड हो रही है, लेकिन बाकी जो स्टोरी जिस तरीके से चल रहा है, जिस तरीके से पूरी की पूरी कहानी चल रही है, वो बहुत ज़्यादा अनएक्सपेक्टेड है। अगर मैं आज के एपिसोड की बात करूं तो आज का एपिसोड मुझे ऐसा लगा था कि रवि वहां पर है, रवि शादी में नहीं जाएगा, वो डायरेक्ट pratiksha की शादी में चला जाएगा, pratiksha की शादी को नहीं होने देगा, वहां पे pratiksha की शादी चल रही होगी, लेकिन रवि के यहाँ पे रवि बहुत ज़-, रवि के घर वाले परेशान होंगे कि रवि कहाँ है, उसको ढूंढने निकलेंगे। ऐसा कुछ हुआ ही नहीं, बल्कि प्लॉट पे इतना बड़ा ट्विस्ट डाल दिया कि रवि अपने एक दोस्त को बोल रहा है कि तू मेरी जगह जाकर वहां पे मेरी जगह ले ले, ठीक है, जब तक मैं अपना काम निपटा के आऊंगा। और जो स्टार्टिंग में जितनी भी वो जो होती है रस्में, वो सिर्फ एवं ही होती है, उसका कोई मतलब नहीं होता, वो सही रस्में तू कर ले क्योंकि मुझे शादी करनी है कीर्ति क्या कहते हैं Kavya से, तो मैं करूँगी क्योंकि मैंने कीर्ति से वादा किया है। और रवि के घर वालों की साइड से क्या हो रहा है कि वो लोग ये सोच सोच के परेशान है कि रवि कहाँ गया। pratiksha अपने घर में शादी में बिल्कुल मशरूफ है, बिल्कुल एंजॉय कर रही है। Kavya क्या कर रही है, Kavya इतनी ज्यादा खुश है अपनी शादी से कि वो बंदी शैंपेन पी रही है, शैंपेन को खोलकर एंजॉय कर रही है, और वो बोल रही है अपने एक दोस्त को कि भाई अगर तू यहाँ पर होती है तेरे को मैं बताती भाई कितनी ज़्यादा मैं खुश हूँ। वो बल्कि ये बता रही है उसे कि रवि है ही नहीं यहाँ पे, रवि तो पता नहीं कहाँ चला गया, पता ही नहीं चल रहा। उसके दिमाग में एक शक मार रही है कि शायद वो pratiksha के पास गया होगा। अब यहाँ पर pratiksha के पास गया होगा, ठीक है, बात समझ में आ गई, लेकिन इस बात को सुनकर Kavya इतना बड़ा कदम उठा लेगी अनएक्सपेक्टेड। Kavya जाती है pratiksha की शादी में, और pratiksha की शादी में जाके सबसे पहले तो उसका कन्फ्रंटेशन होता है किंजल और पारुल से। किंजल और पारुल दोनों बोले कि तुम यहाँ पे क्यों आए हो, क्या मतलब है तुम्हारे यहाँ पे आने का, तुम्हारी भी शादी है तो ये, लेकिन तुम्हारी शादी का वेन्यू, तो अपनी शादी के वेन्यू में जाओ। तो वो सीधे बोलती है Kavya कि यहाँ पर मेरा रवि है, मुझे पता है तुम लोगों ने मेरे रवि को बांध के रखा हुआ है, यहाँ पे छुपा के रखा हुआ है, और कहाँ है तुम्हारी बहन pratiksha, बताओ कहाँ है। और उसके ऊपर बहुत ज़्यादा चिल्लाती है, उसके ऊपर ये होता है कि उसने मर्डर किया, उसने ये किया, उसने वो किया। वो रवि के पीछे भाग रही है क्योंकि रवि पैसे वाला है और पैसे वालों के पीछे वो भागती है, लेकिन रवि ने ना कह दिया होगा इसलिए उसने कीर्ति को मार दिया, और अब वो इस तरीके से रवि से शादी करने के चक्कर में पड़ेगा, बहुत कुछ बोलती है।
और यहाँ पर मुझे कहीं ना कहीं ऐसा लगा था कि शायद जिस तरीके से हमें देखने को मिल रहा है कि Kavya बोले चली जा रही, बोले चली जा रही, यहाँ पे हमें किंजल और पारुल का कन्फ्रंटेशन दिखाएगा, दिखाई देगा सिर्फ बस। यहाँ पे उसके चाचा आ जाते हैं pratiksha के, और वो भी बहुत तेजी से, बहुत तेज आवाज में Kavya पर चिल्लाते हैं, बहुत ज़्यादा। एंड इतना ज़्यादा ये बस मेन जो हमारा हाईलाइट था वो एपिसोड का यही था, क्योंकि इसमें इतनी सारी चीज़ें हो गई कि समझ में, हाँ थोड़ा सा खींचा, लेकिन लगता नहीं है कि खींचा गया इसको। देखकर बड़ा मजा आया, क्योंकि उसके चाचा जिस तरीके से अग्रेसिव हो रहे थे, टाइम टाइम पर आके Kavya को कन्फ्रंट कर रहे थे, जिस तरीके से Kavya को मतलब अपने वेन्यू से बाहर भेजने की बात कर रहे थे, बाहर फेंकने की बात कर रहे थे, वो कहीं से भी देखकर बोरिंग नहीं लग रहा था। और जिस तरीके एग्रेशन देखने को मिला आ, क्या कहते हैं pratiksha के चाचा के अंदर, वो अलग ही लेवल का था। और जब तक pratiksha के चाचा Kavya से लड़ रहे थे और किंजल पारुल Kavya से लड़ रही थी, तब तक उसकी चाची का कोई रोल नहीं था। मतलब जिस तरीके से डायरेक्शन करा गया है इस पूरे आ, सीन का, इस पूरे शॉट का, बहुत ज़्यादा फैबुलस था सच में। Kavya लगातार लड़ती है, बोलती है कि pratiksha को बुलाओ, pratiksha को बुलाओ, pratiksha आने को तैयार नहीं, लेकिन pratiksha अपने कमरे में बैठे बैठे सुन रही कि बहुत तेज तेज Kavya चिल्ला रही थी, नॉर्मल सी बात है। तो उसके चाचा क्या करते हैं, वो बोलते हैं कि मैं सिक्योरिटी गार्ड्स को बुलाता हूँ, वो सिक्योरिटी गार्ड्स इसको लेके जाएंगे, ठीक है। सिक्योरिटी गार्ड आ जाता है, Kavya बोलते तू जानता नहीं है मेरे पापा कौन है, तेरे ऊपर इतने चार्जेस लगाएंगे ना तो सोच भी नहीं सकता। तो यहाँ पे क्या कहते हैं pratiksha के चाचा ये बोलते हैं कि अगर वो वकील है तो हम लोग भी, हमें भी पता है कि क्या करो, जो तुम ऐसे घुस रहे हो ना पब्लिक प्लेस में किसी क्या करो, तुम उसके ऊपर इतने गलत गलत इल्ज़ाम लगा रहे हो, गलत गलत बातें कर रहे हो, ठीक है, उसके ऊपर भी ना बहुत बड़ा एक स्ट्रिक्ट कानून, अगर उसके खिलाफ हम लोगों ने एफ आई आर लिखवा दी ना तो तुम बाहर नहीं आ पाओगी। उसके बाद करो, उसके बाद भी pratiksha pratiksha चिल्लाने लग जाती है, लगातार लगातार चिल्लाती रहती, चिल्लाती रहती, चिल्लाती रहती, लगातार चिल्लाती है। फिर क्या होता है, फिर किंजल और पारो सामने आते हैं, फिर Kavya से उनकी भिड़ंत होती है। लेकिन Kavya यही थी कि भाई रवि जो है, रवि को उन्होंने छुपा के रखा है, रवि को उन्होंने किडनैप कर लिया होगा, रवि को मतलब बहला फुसला लिया होगा, बहुत सारी बातें बोलती हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा अति तब होती है जब pratiksha वहाँ पर आ जाती है और pratiksha से बात होती है। pratiksha स्टार्टिंग में चुप रहती है और Kavya ये तक बोल देती है कि वो जादू टोने करती है और उसने रवि को अपने कब्जे में कर लिया है और रवि यहीं पर ही होगा, उसको तुमने किडनैप करवा लिया होगा, तुमने उसको अगवा करवा लिया होगा, तुमने उसको छुपा दिया होगा, तुमने उसको गायब करवा दिया होगा, तुमने उसके ऊपर जादू टोना किया होगा, कहीं ऐसा तो नहीं तुमने कीर्ति की जगह Kavya ओ रवि को भी कर दिया, कहाँ है रवि, कहाँ पे है, वो सारे के सारे एलिगेशंस लगातार नॉन स्टॉप लगाते चली जाती है pratiksha पे। लेकिन pratiksha, उसके चाचा, किंजल और पारुल सब शांत, बस देख रहे होते हैं कि क्या बोल रही है।
फिर उसके बाद एंड में क्या होता है, pratiksha बोलते हैं जब उसकी अति हो जाती है कि बस बहुत हो गया, बहुत सुन लिया, एंड एक और बात, जो भी तुम बोल रही हो ना उसको कोई मतलब नहीं है, ठीक है, क्योंकि तुम जैसी लड़कियां तो इसको तो क्या है कि बस एक चीज़ मिल गई तो बस उसके पीछे पड़ जाते हो, ये सीधी सी बात है। और यहाँ पर क्या तो अपनी बात पूरी कर ही रही होती, तभी क्या होता है वहां पर मल्हार आ जाता है ऊपर से नीचे। मल्हार जैसी आता है उसको दिक्कत होती है, शहर, अ, सहरा उठाओ, सहरा हटाओ। अब यहाँ पर एंट्री होती है pratiksha की चाची की। यहाँ पर वो मल्हार के साइड लेटर के वो क्या कहते हैं, Kavya को बहुत लताड़ती है, बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा बेइज्जत कर देती हैं। लेकिन तब भी Kavya का जो ईगो है ना वो कम नहीं हो रहा, वो उसी मतलब सातवें आसमान पर है लगातार नॉन स्टॉप। भाई बंदी का ईगो खत्म ही नहीं हो रहा। और जब बहुत ज़्यादा अति हो जाती है ना, तब मल्हार दिखा देता अपना सहरा कि देख लो भाई कौन है, सिंपल सी बात। फिर मल्हार को देख के यहाँ पे Kavya थोड़ी सी शांत होती है, वो ये होती है कि नहीं भाई गड़बड़ हो गई, गड़बड़ होगी, बहुत बड़ी गड़बड़ होगी, नहीं होनी चाहिए थी। और यहाँ पर फिर ये देखने को मिलता है कि जो मल्हार है वो ये बोलता है कि अब हम चाहे तो तुम्हारे ऊपर केस कर सकते हैं कि तुम ऐसे पहली बात तो किसी के घर में घुसी हो, किसी के वेन्यू में घुसी घुसी हो, प्लस घुसने के बाद तुम उसकी जो इमेज है उसको ख़राब कर रहे हो, मैं तुम्हारे ऊपर मानहानि का केस ठोक सकता हूँ, ठीक है, और इतने सारे मैं चार्जेस लगाऊंगा तो तुम बाहर नहीं निकल पाओगी। तो यहाँ पे उसकी चाची बोलती है हाँ हाँ लिख लिख करवा केस, मैं मैं सारा कागज़ लाऊं, मैं लिख के दे रहा हूँ, ये मैं लिख के दे रही हूँ ये, ठीक है। फिर ये पापा की परी हैं, जो ये नील परी, गगन परी, जो भी परी है ये, इसको फिर देखते हैं इसके पापा छुड़वा ही लेंगे, लेकिन आज की रात जब ये जेल में बिताएगी तो उसको अच्छा तो लगेगा। यहाँ पे pratiksha की एंट्री होती है, वो बोलती है कि नहीं चाची, अगर हम लोग इनके तरीके से करेंगे तो फिर हम में इनमें क्या अंतर रह जाएगा, सिंपल सी बात है। तो वो बोलती है कि नहीं रहने दीजिए, इसने जो भी किया कोई बात नहीं, लेकिन हम लोग इनके तरीके से नीचे नहीं गिर सकते, सिंपल सी बात है, क्योंकि अगर हम लोग इनके तरीके इतने नीचे गिर गए तो हमारे हमें और उनके में क्या डिफरेंस रह जाएगा। और यहाँ पे Kavya का जो ये चैप्टर होता है वहीं पर ही खत्म हो जाता है, pratiksha की शादी वाला। लेकिन सीरियसली ये पूरा का पूरा जो pratiksha की शादी में जो भी इसने बवाल काटा है ना Kavya ने, ये कसम से आज के एपिसोड का बहुत मेजर हाईलाइट था, बहुत बड़ा और बहुत मेजर हाईलाइट था। एंड सीरियसली आज के एपिसोड में ये चीज़ तो बिल्कुल भी मिस नहीं करनी चाहिए थी, सच बताऊं बिल्कुल भी मिस नहीं करनी चाहिए थी। प्लस जो दूसरी चीज़ है इसके बाद हमें ये देखने को मिलता है कि जो रवि है वो अपनी गाड़ी में बैठा होता है, वो जा रहा होता है शादी में, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होता है, अपनी फैमिली को फ़ोन करता है, उसकी फैमिली काफ़ी ज़्यादा टेंस होती है कि भाई कहाँ गया रवि, क्या हो गया, क्या कर रहा है। तो उससे बात बात करते हैं, तो फिर रवि बोलता है कि हाँ हाँ मैं आ रहा हूँ, लेकिन मुझे शेरवानी लेनी थी जिसकी मतलब जो सबसे ज़्यादा मेन होती है। पीछे उसका दोस्त बैठा होता है जिसको वो रवि बना के ले जाने वाले थे, तो उससे बात बात होती है और वो बात बात करते हैं और फिर क्या करते हैं वो नॉर्मल हो जाता है। और फिर हमें ये देखने को मिलता है कि जो रवि है प्रोमो में, वो pratiksha के घर में गया है एज अ पंडित बन के, और पंडित बनकर क्या करेगा, वो pratiksha की शादी का सत्यानाश करेगा। एंड सीरियसली 8 तारीख को ये एपिसोड टेलीकास्ट होने वाला है एंड मैं इस एपिसोड को देखने के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। बस जिस तरीके से कहानी चल रही है ना, अगर इसी तरीके से कहानी चलती रही, आई एम डैम श्योर ये शो बहुत ज़्यादा अच्छी तरीके से टीआरपी को गेन करेगा, बहुत अच्छी तरीके से। लेकिन बस बोरिंग ना करे थोड़ा बहुत, जिस तरीके से चल रहा है उसी तरीके से इसको कंटिन्यू रखे, इसी तरीके से स्टोरी को खींचते रहे, ठीक है, स्पीड में, ना कि इसमें एक आप होता है कि स्लो स्लो में ज़बरदस्ती किसी चीज़ को ज़बरदस्ती मतलब खींच खींच के लंबा करो, वो ना हो। जिस तरीके से स्पीड में चल रहा है ना एपिसोड, वैसे ही चलते रहें, पूरा का पूरा शो ऐसे ही चलता रहे। बहुत ही ज़्यादा अच्छी टीआरपी शो गेन करेगा, बहुत ज़्यादा अच्छी टीआरपी। बाकी आपको आज का एपिसोड कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, और इसी तरह Dharam Patni के आने वाले एपिसोड्स की कहानी और रिव्यूज़ जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आपसे मिस ना हो हमारा कोई भी लेटेस्ट अपडेट।